आगरा में सरवाधेत लोग प्रिय चैनल सीन्यूस के एक को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें पिछले कुछ महीनों से लोहे के दामों में तेजी का रुक बना हुआ है सरिय के रेटों में कुछ दिनों में एक कुंटल पर 15,000 रुपे की बड़ोतरी हुई है इससे लोहा वेपारी परिशान है आगरा लोहा वेपार असोसियेशन के अध्यक्ष मुकेश अगरवाल ने बताया कि देश के लोहा उत्पादकों की मनमर्जी के चलते बाजार में तेजी का रुख बना हुआ है इससे भवन निर्मान कराने वाले लोगों पर भवन निर्मान लागत की मार पड़ रही है इस लोहे वजार को बढ़ने में एक बहुत बड़ा सिंडिकेट काम कर रहा है जो के राइपुर मंडी और मंडी गोवन गड़ में काम करता है वो जब बजार को चाता है तब गिरा देता है वो जब बजार को चाता है तब बढ़ा देता है आम उपवक्ता इसमें पिसरा है जो चोटा रिटेलर दुकंदार है वो भी पिसरा है क्योंकि उसकी लागत भड़ती जा रही है उसका मुनाफ़ा खतम होता जा रहा है और इसकी वैसे जो कंश्ट्रक्शन है जो लोकल इस्थानी इस तरपर मकान बनती हैं फैक्टरी बनती हैं दुकान कनती हैं वो बिलकुल रु लोहामंडी बाजार में लोहे के रिटेल की दुकान चलाने वाले व्यापारी ने बताया कि बाजार में लोहे के रेटो में तेजी से दुकान के दिन भर की खर्चे निकल पाना कटिन हो गया है व्यापार में जो दिक्कते हैं वो तमाम तरह की परेशानिया हैं असल में चक्कर क्या है जो ऊपर सिंडी गेट जो बैठा हुआ है वो चाहता ही नहीं है कि नीचे का व्यापारी कभी ऊपर की तरफ आए और उससे यह हो रहा है कि हमारी लागतें बढ़ती चली जा रही है और हमारे स्टॉक माइनस हो रहे हैं और प्रॉफिट पर हमारे फरक पर रहा है खर्चे दवाने बढ़े मुश्किल हो गहे हैं इस समय व्यापार में तो इसलिए आपसे पेक्षा आपके चैनल के माद्यम से कि हम इसको किसी भी तरीके से रेट कंट्रॉल हो जिससे कि हमारे मार्जिनों में थोड़ा सा इदाफा हो सके जिससे हमारे पूरे दुकान के खर्चे व्यवस्तित तरीके से चल सके मेरा नाम अंजल गुपता है क्रिस्ना स्टु टेडर से में ब्लोंग करता हूँ आगरा लोहा वेपार असोसियेशन के अध्यक्ष मुकेश अगरवाल ने सरकार से लोहे के रेटों को नियंतरन करने की मांग की है जिससे देश भर के लोहा विक्रेताओं को राहत मिल सके सीनियूस के लिए अजय बहादूर की रिपोर्ट